बीजेपी ने ओपी के चेहरे को देकर चुनाव लड़ा।
कि लोगों ने माननीय भूपेश बघेल की योजनाओं को सराहा है।
भाई रायगढ़ विधानसभा में तो व्यक्तित्व हाई रहा है, मुद्दा तो कोई बात ही नहीं बनी।
छत्तीसगढ़ के दूसरे चरण में सत्तर सीटों के लिए मतदान संपन्न हो चुका है। रायगढ़ जिले सहित आसपास के जिलों में मतदान का प्रतिशत पहले की पिछले विधानसभा की तुलना में काफी गिरा हुआ है। क्या थे मुद्दे और क्या जनता में इस प्रकार रोष देखा गया जिसके चलते न केवल चुनाव का मतदान कम हुआ और बल्कि मुद्दों को लेकर भी लोगों में अभाव रहा। आप बताएंगे दिनेश भाई, किस प्रकार के मुद्दे थे और क्या मुद्दों को लेकर जनता ने अपना मतदान किया?
नहीं, मुद्दे तो सामान्यतः वही थे जिसको लेकर दोनों राजनीतिक दलों ने अपना मुद्दे तो आमतौर पर वही थे जिसको लेकर दोनों राजनीतिक दलों ने इस चुनाव को लड़ा, लेकिन मेरी समझ में रायगढ़ विधानसभा का चुनाव तो सीधे सीधे व्यक्तित्व पर लड़ा गया है। व्यक्तित्व कहना चाहिए ओपी चौधरी और पूर्व विधायक रहे प्रकाश, जो मौजूदा विधायक रहे prakash nayak के बीच हुआ और टक्कर दोनों के मध्य कांटे की देखी गई है। दोनों ही पक्षों में मतदान मतदाताओं ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और मैं इस राय से इत्तेफाक नहीं रखता कि मतदान कम हुआ है। पिछला मतदान जहां पर बहत्तर दशमलव एक छः परसेंट, छिहत्तर दशमलव एक छः परसेंट हुआ था, इस बार लगभग अठहत्तर परसेंट पोलिंग रायगढ़ क्षेत्र में ही देखी गई है। तो उस लिहाज से मतदान को तो कम नहीं कहेंगे, बल्कि ज़्यादा ही है। लोगों में जो उत्साह ज़्यादा देखा गया और रिजल्ट अब ईवीएम मशीन में बंद है, देखना ये होगा कि नतीजा किसके पक्ष में निकलता है।
आप बताएंगे युवाओं में भी किस प्रकार का रोष था कि पीएससी मुद्दा था और शराब बंद का मुद्दा था और कई घोटालों के मुद्दे थे, क्या ऐसे मुद्दे चुनाव में काम किए जिसको लेकर जनता आगे आई मतदान करने के लिए?
देखिए, रायगढ़ जिले की बात करें तो रायगढ़ जिले में अलग-अलग विधानसभा सीटों पे अलग-अलग मुद्दे हावी थे। धरमजयगढ़ क्षेत्र का मुद्दा अलग था, खरसिया का मुद्दा अलग था, लैलूंगा क्षेत्र का मुद्दा अलग था। लेकिन अगर रायगढ़ सीट, रायगढ़ सीट की मैं बात करूं तो रायगढ़ सीट क्योंकि पूरे प्रदेश की निगाह रायगढ़ सीट पे थी, हॉट सीट बन गई थी और रायगढ़ सीट में सिर्फ एक ही मुद्दा था, वो था चेहरा। बीजेपी ने ओपी के चेहरे को देकर चुनाव लड़ा और कांग्रेस के पास भूपेश बघेल का चेहरा था। कहीं ना कहीं स्थानीय विधायक के खिलाफ जो एंटी इनकम्बेंसी थी, कांग्रेस समझ गई थी इस बात को और इसी वजह से सीएम के फेस को लेकर, जन घोषणा पत्र को लेकर कांग्रेस ने बहुत अच्छे से चुनाव लड़ा और उसकी वजह से कहीं ना कहीं उसका फायदा भी कांग्रेस को मिलता नजर आया। लेकिन एक बड़ा फेस जो है ओपी चौधरी बीजेपी के पास था, उसकी वजह से कहीं ना कहीं बीजेपी लीड करती नजर आई कई जगहों पर और रुझान भी काफ़ी अच्छा रहा, माहौल भी बीजेपी, बीजेपी के पक्ष में रहा। लेकिन स्थानीय मुद्दे थे वो भी हावी थे, लेकिन खासतौर पर रायगढ़ सीट में कोई बड़ा मुद्दा यहाँ पे नहीं रहा, सिवाय जो है कांग्रेस के और सिवाय विधायक के एंटी इनकम्बेंसी।
काफी शांतिपूर्ण मतदान रहा। आसपास खरसिया की अगर बात करें या धर्मजयगढ़ की बात करें, लैलूंगा सीटों, इनमें भी सड़क, बिजली, पानी जैसे गंभीर मुद्दे थे, लोग इसको लेकर मुखर हो रहे थे। लेकिन ऐन चुनाव के जब मतदान हो रहा था ये मुद्दे दिखे नहीं, लोगों ने शांतिपूर्ण ढंग से मतदान किया। और इन मुद्दों को लेकर क्या लगता है आपको कि कुछ बदलाव आएगा?
देखिए, बदलाव तो अभी कहना मुश्किल है कि क्या कुछ होगा, क्योंकि एग्जिट पोल पे प्रतिबंध लगा हुआ है। लेकिन जो मतदान हुआ है वो काफ़ी अच्छा है। आप देखिए मेरे पास जो रिजल्ट के जो परसेंटेज है वोटिंग के, खरसिया जैसी जगह पे 86.67 परसेंट जो है वोटिंग हुई है। ग्रामीण वोटरों ने जमकर वोटिंग की है। धर्मजगढ़ में देखिए छियासी परसेंट धर्मजगढ़ में भी वोटिंग हुई है। रायगढ़ छोड़ दें, रायगढ़ में 78 परसेंट है, लेकिन लैलूंगा जैसी जगह पे पचासी दशमलव पाँच दो फीसदी वोटिंग हुई है। मतलब ग्रामीण इलाकों में जो आदिवासी बाहुल्य क्षेत्र हैं वहाँ के लोगों ने बढ़ चढ़कर मतदान किया है, चाहे वो प्रशासन के जो लगातार अवेयरनेस प्रोग्राम थे उसका असर कहें, या लोगों में लगातार जो जागरूकता आ रही है वोटिंग को लेकर ये कहें, या अभी ये कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं जब लोग शासन के खिलाफ होते हैं तब भी इस तरह की जमकर वोटिंग होती है। तो वोटिंग तो जमकर हुई है और इसी वजह से अब रिजल्ट क्या होंगे ये बताना मुश्किल है, क्योंकि बीजेपी और कांग्रेस दोनों के जो समीकरण है वो बिगड़े हुए हैं। और खासतौर पर रायगढ़ सीट में जिस तरह की स्थिति थी, निर्दलियों की संख्या थी, निर्दलियों ने आशातीत जो है प्रदर्शन नहीं किया। पहले ये माना जा रहा था कि बड़ा वोट काटेंगे, लेकिन बड़ा वोट निर्दलीय नहीं काट रहे हैं, तो नतीजे जो है वो अप्रत्याशित होंगे।
नतीजे अप्रत्याशित होंगे भाई, आप भी लगातार राजनीति से जुड़े हुए हैं और आपको भी लगता है, लेकिन जो मुद्दे थे, क्या लगता है मुद्दों को लेकर युवा सामने आए होंगे, नए मतदाता सामने आए होंगे? क्योंकि ओपी चौधरी जैसा बड़ा चेहरा रायगढ़ से था और आसपास की सीटों पर कितना असर पड़ेगा जिस प्रकार का मतदान हुआ है?
देखिए, मतदान के रुख को देखकर ऐसा लगता है कि लोगों ने माननीय भूपेश बघेल की योजनाओं को सराहा है। <clears throat> लगातार पाँच साल की सरकार ने समाज के हर वर्ग के साथ न्याय किया है, हर क्षेत्र में काम किया है, चाहे वो चिकित्सा का मामला हो, चाहे वो शिक्षा का मामला हो, चाहे बेरोजगारी भत्ता का मामला हो, समाज का हर वर्ग कांग्रेस की योजनाओं से लाभान्वित हुआ है। युवा वर्ग भी अच्छी शिक्षा को लेकर लाभान्वित हुआ है और जो हमने हमारी घोषणा पत्र में कहा कि केजी से लेकर पीजी तक एक शिक्षा फ्री की जाएगी, पाँच सौ रुपये।
आपने घोषणा की बात करी, जिस प्रकार मतदान हुआ है उसकी हम बात करें, चारों विधानसभा सीट के अलावा आसपास की जसपुर की बात करें या चंद्रपुर की बात करें, सारंगढ़ की बात, मतदान का जो प्रतिशत बढ़ा है उसके पीछे क्या मान रहे हैं आप?
इसमें निश्चित तौर पर ये बात सामने आई है कि भारतीय जनता पार्टी ने जो घोषणा पत्र कांग्रेस के घोषणा पत्र का फोटो कॉपी जारी किया और कांग्रेस ने जो घोषणा पत्र पहले जारी किया था और उसमें लगभग सभी वादे पूरे किए हैं, तो किसी भी स्थिति में छत्तीसगढ़ में विकास की गति को बढ़ाने के लिए लोगों को माननीय भूपेश बघेल जी के ऊपर जो भरोसा है उसको प्रोत्साहित करने के लिए लोग अधिक मात्रा में जाकर मतदान किए हैं। चाहे वो ग्रामीण क्षेत्र, जो रायगढ़ जिले का ज़्यादातर क्षेत्र ग्रामीण है, जिसमें अधिक मतदान होना निश्चित तौर पर किसान के उत्साहवर्धन और बत्तीस सौ रुपये जो धान देने की बात आई है, बीस क्विंटल धान समर्थन मूल्य में खरीदने की बात आई है, तो ग्रामीण अर्थव्यवस्था को कांग्रेस पार्टी ने लगातार सुदृढ़ किया है और उसके लिए लोगों में भारी उत्साह था और उन्होंने माननीय भूपेश बघेल के चेहरे पर जाकर मतदान किया है।
आप क्या मानते हैं दिनेश भाई, जिस प्रकार अनिल भाई ने कहा है कि ये एक चेहरे को लेकर गया और ये पुरानी सरकार जो थी भूपेश बघेल सरकार, उसको उन योजनाओं को लेकर लोग सामने आए हैं।
नहीं, मेरा मानना तो ये है कि अगर इतना अधिक मतदान हुआ है जैसा कि आंकड़ों में आया है, तो इसका सीधा सा मतलब है कि दोनों ही पार्टी सीधी टक्कर में परस्पर प्रतिद्वंदिता दोनों ही पार्टियों में रहा है, तो दोनों पक्षों ने जमकर मतदान कराया है। मतदान में किसी एक पक्ष के तरफ एक
कौन सा नया मुद्दा हावी रहा जिसके चलते मतदाता घरों से निकले?
भाई रायगढ़ विधानसभा में तो व्यक्तित्व हाई रहा है, मुद्दा तो कोई बात ही नहीं बनी, लेकिन रायगढ़ जिले में जहां तक आप कहें तो समर्थन मूल्य में धान खरीदी के मुद्दे को लेकर बढ़ चढ़ करके वादे किए हैं दोनों पार्टियों ने। पिछले ये को लेकर जनता जहां माने किसान असंतुष्ट नहीं थे, उनको बोनस भी भरपूर मिला और ये भी मिला। उनको उम्मीद जगी थी कि विपक्ष भी इस बार बड़े घोषणा करेगी और उनके अनुसार घोषणा हुआ भी।
बात तो रायगढ़ में चेहरे पे ही वोटिंग हुए हैं, लेकिन बाकी अदर जगह पे सड़क, बिजली, पानी और शिक्षा ही सबसे ज़्यादा मेन मुद्दा रहा।
ये थे रायगढ़ की जनता, इनका साफ तौर पे कहना था कि सड़क, बिजली, पानी जैसे मुद्दे थे ही और घोषणा पत्र भी काफी असरकारक था, जिसके चलते भारी संख्या में मतदाताओं ने निकलकर अपने अपने।